दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Online Earning का एक बहुत शानदार सोर्स बताने जा रहा हूँ। अगर आप इस सोर्स के ऊपर काम कर लेते हैं तो आने वाले समय में आपकी Online Earning बहुत ज़्यादा हो सकती है, बहुत नेक्स्ट लेवल तक की ग्रोथ आप बहुत कम समय में हासिल कर सकते हो। सो, चलिए मैं आपको बिना टाइम वेस्ट किए कंटेंट बताता हूँ कि कौन सा कंटेंट है, आप उस कंटेंट को कैसे बनाओगे, कैसे उससे पैसा बनेगा, सब कुछ डिटेल में मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले इस Website को देखिए जिसका नाम है ज़िंदगी वाओ डॉट कॉम और ये सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि ये Google एडसेंस से मोनेटाइज है। अल्बर्ट आइंस्टाइन के 51 प्लस जीवन बदल देने वाले प्रसिद्ध विचार। यहाँ पे इन्होंने अल्बर्ट आइंस्टाइन सर के जो विचार है, जो उनके कोट्स है, उनके बारे में बात की है। अब आप देखिए, ये चाहते तो 51 जो इनके कोट्स है वो सभी इमेज पे डाल के भी डाल सकते थे, इन्होंने लिख के डाले, बेसिकली Copy paste करके डाले। सो, इसी तरीके से भीमराव अंबेडकर साहब के अनमोल विचार, Mahashivratri quotes, status, self love quotes and shayari, ये सब कंटेंट जो है इस Website पे अपलोड होता है। इस Website का जो मंथली विजिट है या मंथली ट्रैफिक जो है सिमिलर वेब के बेसिस पे, उसके ऊपर आप फोकस करिए। सो, जब तक यहाँ पे डेटा लोड हो रहा है अपन दूसरी Website को चेक करते हैं, क्योंकि डेटा आ नहीं रहा है, अगर आना होता तो अब तक आ जाता। एक और Website है हिंदी ऑनलाइन जानकारी डॉट कॉम और यहाँ पे भी कविताएं, सामान्य ज्ञान एंड कुछ चीज़ें बताई गई है। ओवरऑल यहाँ पे आपको आइंस्टाइन सर के जो सुविचार है वो देखने को मिल जाएंगे। Website Google एडसेंस से मोनेटाइज है और यहाँ पे आप देख सकते हैं आइंस्टाइन के अनमोल विचार, जिनमें समय एक भ्रम है, सूचना ज्ञान नहीं है, कल्पना ज्ञान से ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ज्ञान का एकमात्र स्रोत अनुभव है, कठिनाइयों के बीच ही अवसर छुपे होते हैं, क्रोध मूर्खों की छाती में ही बसता है। इस टाइप के विचार जो है उन्होंने कभी अपनी ज़िंदगी में बोले थे जो यहाँ पे लिखे गए। सो एडसेंस से मोनेटाइज है, ये एक मेन चीज़ है जो मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ। एक और Website आप देखिए, अल्बर्ट आइंस्टाइन के मोटिवेशनल विचार, यहाँ पे भी सेम सिनेरियो हमें देखने को मिलता है। सिमिलरली एक और Website है ज्ञानी पंडित डॉट कॉम, ये भी Google एडसेंस से मोनेटाइज है, नीचे एडवर्टाइज आप देख ही पा रहे हो और सेम टाइप का सिनेरियो यहाँ पे ये डाल रहे हैं, राइट। यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं, बेसिकली हाँ, मैक्सिमम में इमेज ये यूज कर रहे हैं आइंस्टाइन सर का एंड उसके बाद उनके ऊपर ये कोट्स लिख रहे हैं और उसके बाद जो है उन कोट्स को यहाँ पे अपलोड कर रहे हैं। एडवर्टाइजमेंट काफ़ी अच्छे से इन्होंने लगा रखी है, Website इनकी अच्छे से मोनेटाइज है।
सो, अब सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं। सो, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ इसी वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखे बिना कहीं जाइएगा मत। चलिए शुरुआत करते हैं कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं। सो, सबसे पहले तो आपको अपनी वेबसाइट को तैयार करना है। वेबसाइट को तैयार करने के लिए आपको Google पे आना है एंड सर्च करना है Blogger. 100% copy paste method बताने वाला हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा। Google पे आप जब Blogger सर्च करेंगे ये लिंक आएगा, इसी लिंक पे आपको क्लिक करना है। अब आपको क्रिएट your blog के बटन पे क्लिक करना है तो आपके सामने आपके सारे जीमेल अकाउंट आ जाएंगे। आपको उनमें से किसी भी एक जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट कर लेना है। जीमेल अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे आपको अपने ब्लॉग का नेम लिखना होगा। सो मैं अपने ब्लॉग का जो नेम रखने वाला हूँ वो रखने वाला हूँ फेमस कोट्स। जी हाँ दोस्तों, फेमस कोट्स नेम जो है अपन यहाँ पे रखने वाले हैं। सो ध्यान से देखिए, ये हमारे ब्लॉग का नेम होने वाला है। तो इसको मैं यहाँ से Copy कर लेता हूँ। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। अब हमें अपने ब्लॉग के लिए एक यूआरएल बनाना है। सो हम यूआरएल भी बना लेंगे। एड्रेस में हमने डाल दिया फेमस कोट्स, लेकिन यूआरएल में कोई भी स्पेस नहीं होता है, ये चीज़ ध्यान रखिए। पीछे हमने एक रैंडम नंबर ऐड कर दिया जो कि अवेलेबल नहीं है। सो अगेन एक रैंडम नंबर ऐड, ऐड कर दिया जो कि अवेलेबल है और सेव के बटन पे क्लिक कर दिया। सो हमारा जो ब्लॉग है वो बन के रेडी हो गया। अब देखिए एडसेंस से मोनेटाइज करवाना है इन सभी वेबसाइट्स की तरह आपको अपने वेबसाइट को। तो आपको जो है यहाँ पे पांच पेजेज बना लेने हैं पेजेज सेगमेंट के अंदर, जिनमें term and condition, about us, contact us, disclaimer and privacy policy ये कंपलसरी है, बना लीजिएगा, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको एडसेंस अप्रूवल में। सेकंड चीज़ आपको थीम लगा देनी है। देखिए थीम एक्सपोर्ट करके कैसे लगानी है इसके बारे में ऑलरेडी मैं काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ। सो करंटली यहाँ पे मैं एक नॉर्मल सी थीम आपको अप्लाई करके बताता हूँ। फिर यहाँ पे आप सेटिंग में आना है एंड सेटिंग में आपको अपनी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन सेट करना है कि आप यहाँ पे क्या चीज़ें बताने वाले हो, किन के कोट्स, किन की स्टोरीज, किन के स्टेटस आप बताने वाले हो, वो सारी चीज़ें। ब्लॉग लैंग्वेज जो कि यहाँ पे देखिए इंग्लिश सेलेक्ट है, इसको आपको हिंदी सेलेक्ट करना है। जी हाँ दोस्तों, जब तक यहाँ पे आप हिंदी सेलेक्ट नहीं करेंगे आप हिंदी ऑडियंस को टारगेट कैसे करेंगे। सो हिंदी सेलेक्ट कर लिया हमने। अब नीचे स्क्रॉल करना है और एक इम्पोर्टेंट चीज़ आपको देखने को मिलेगी, वो है टाइम जोन की। देखिए पैसिफिक टाइम लॉस एंजलिस का सेलेक्ट है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कोलकाता इंडिया स्टैंडर्ड टाइम।
सो यहाँ पे हाँ आप देखिएगा, थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे टाइम लगेगा बेसिकली। यहाँ पे देख सकते हैं इंडिया स्टैंडर्ड टाइम कोलकाता हमें यहाँ पे मिल चुका है। सेव के बटन पे क्लिक करेंगे। सो सेव के बटन पे क्लिक करते ही सेटिंग अपडेट हो चुकी है। उसके बाद जो है मेटा टैग के ऊपर आपको क्लिक करना है और इनको एनेबल कर देना है। सर्च डिस्क्रिप्शन में अपने मेटा टैग डालने हैं। फिर आपको क्रॉलर एंड इंडेक्सिंग में आना है। कस्टम रोबोट टेक्स्ट को आपको एनेबल कर देना है। कस्टम रोबोट हेडर टैग को भी आपको जो है एनेबल कर देना है। सो, इतना करने के बाद आपको अपनी वेबसाइट को गूगल सर्च कंसोल में ऐड कर देना है। सो, ये कर दिया आपने। उसके बाद आपको आना है यहाँ पे पोस्ट के ऊपर एंड न्यू पोस्ट पे आप क्लिक करेंगे। सो, अब एग्जाम्पल के लिए अपन जो है यहाँ पे आइंस्टाइन सर के कोट्स की बात करने वाले हैं। तो ये जो है अपन ने यहाँ से टाइटल ले लिया एंड टाइटल जो है आप क्या करेंगे, चैट जीपीटी को देंगे। सो, दोस्तों आपको चैट जीपीटी पे आके ये जो है बेसिकली आपको चैट जीपीटी को कमांड दे देना है। चैट जीपीटी देखते हैं इसके ऊपर क्या रेस्पॉन्स देता है। सो, यहाँ पे आप देख पा रहे हो चैट जीपीटी ने हमारे सामने ये कंटेंट क्रिएट करना शुरू कर दिया है। I can certainly provide you with some famous Albert Einstein quotes in Hindi. Here are 10 of his well known quoted translated. So जो इनके 10 वेल नोन कोट्स है उनको जो है यहाँ पे चैट जीपीटी हमें बना के दे रहा है, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख ही पा रहे हो। सो, यहाँ पे अगर आपको 50 चाहिए तो आप जो है चैट जीपीटी को दोबारा रिक्वेस्ट कर सकते हो। चैट जीपीटी ने ये भी बोला है feel free to ask. So अब देखिए, हाँ, यहाँ पे मैं इसको जो है अगेन कॉपी करता हूँ एंड चैट जीपीटी को मैं ये बोलता हूँ इसके लिए मुझे एक टाइटल बताओ, इस ब्लॉग के लिए मुझे एक टाइटल बताओ। सो, यहाँ पे स्टॉप जनरेटिंग पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे वो बोलता हूँ चैट जीपीटी को, सो, इसके लिए आप मुझे ब्लॉग टाइटल बताओ। सो, जब आप चैट जीपीटी को ये कमांड दूंगे तो चैट जीपीटी जो है बेसिकली आपको यहाँ पे कुछ टाइटल सजेस्ट करके देगा। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हाँ आप देख पा रहे हो, ज़रूरी ज़रूर मैं आपको एक ब्लॉग टाइटल हाँ सुझा सकता हूँ जिसमें आप अल्बर्ट आइंस्टाइन के 50 प्रसिद्ध उद्धरणों को हिंदू में प्रस्तुत कर सकते हैं। सो अब देखिए यहाँ पे हमने इस टाइटल को कर लिया कॉपी, यहाँ पे आए टाइटल को कर दिया पेस्ट और यहाँ पे हम जो है ए आई लिख लेंगे अल्बर्ट आइंस्टाइन। सो यहाँ पे आप देख पा रहे हो। इसके अलावा ए ई होगा बेसिकली फिर। और यहाँ पे परमालिंक पे आना है, कस्टम परमालिंक पे क्लिक करना है एंड आपको टाइटल दोबारा पेस्ट कर देना है। और मेटा टैग में आपको Albert Einstein Albert Einstein quotes इनके रिगार्डिंग डेटा डाल देना है। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे कोट्स हमारे पास आ चुके हैं, कंपोज व्यू में हमको आ जाना है। टाइटल जो है हमारा हमको यहाँ पे दोबारा पेस्ट कर देना है। इसको सेलेक्ट करके बोल्ड कर देंगे, मेजर हेडिंग में आप कन्वर्ट कर देंगे, इस पर क्लिक करके आप सेंटर अलाइन कर देंगे एंड यहाँ से आप जो है इसकी लेंथ बढ़ा सकते हैं, फॉन्ट टाइप, फॉन्ट साइज, सब कुछ जो है आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। अब ध्यान से देखिए क्या चीज़ें मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे हमारे सामने ये टेन कोट्स है। अब ये टेन कोट्स आप ऐसा का ऐसा डाल सकते हो, साथ ही आप चाहे तो इनको फ़ोटो फॉर्मेट में बना के भी डाल सकते हो। लाइक मैं इनको कॉपी कर दिया हूँ, अब यहाँ पे मैंने इनको पेस्ट कर दिया, राइट। इस टाइप से कंटेंट तो हमारे पास आ गया। अब आपको जाना है कैनवा के ऊपर, कैनवा पे अल्बर्ट आइंस्टाइन सर का इमेज लेना है आपको। इमेज आप कहाँ से लोगे, I think आप सभी को पता है कहाँ से लेना है, Google पे इजीली मिल जाएंगे। फिर आपको आना है यहाँ पे, यहाँ से जो भी कोट्स आपको पसंद आए वो कोट्स लेना है कॉपी करके एंड उस कोट्स को यहाँ पे इमेज के ऊपर सेटअप कर देना है। कैसे करना है वो भी I think इतना आपको पता ही है, पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आप इसको इजीली एडजस्ट कर सकते हो, अप डाउन, स्मॉल, लार्ज, जिस टाइप से आप करना चाहते हो कर सकते हो। फॉन्ट चेंज करना है, स्टाइल चेंज करना है, सब कुछ यहाँ पे जो है इजीली हो जाएगा, राइट। यहाँ पे मैं करंटली वाइट कलर सेलेक्ट किया हूँ जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव भी लग रहा है। अब देखिए ये इमेज कितनी ज़्यादा अट्रैक्टिव यहाँ पे बनी है। अब इस इमेज को डाउनलोड कर लेंगे अपन यहाँ पे। सो, इस इमेज को डाउनलोड करके आपको वहाँ पे जो है अपलोड कर देनी है इस ब्लॉग के अंदर। इसी तरीके से आपको सारे इमेजेज बना लेने हैं, उन इमेजेज को आप यहाँ पे अपलोड करोगे। उससे पहले मैं जो है यहाँ पे इनको जो है एक बार इनकी क्लियर कर देता हूँ फॉर्मेटिंग, राइट, कुछ इस टाइप से। सो, ऐसा कर दिया हमने। इसके बाद आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे अगर कोई नंबरिंग लगानी है, बुलेट लगानी है तो वो भी आप ऐड कर सकते हो कुछ इस टाइप से, राइट। अभी यहाँ पे इनको अगर जस्टिफाई करना है आपको तो वो भी आप कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, राइट। इस टाइप से जस्टिफाई भी आप इनको कर सकते हो। सो अब देखिए ध्यान से यहाँ पे इमेज आ चुका है। अब इमेज यहाँ पे ऐड करना है। सो इमेज ऐड करने के लिए यहाँ पे देखिए इस पर क्लिक करेंगे, इंसर्ट इमेज पे, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर में जाएंगे, चूज इमेज पे क्लिक करेंगे एंड ये हमारे सामने फाइल को ओपन कर देगा। अब देखिए ये इमेज यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर ली। अब अगेन सेलेक्ट के बटन पे हमें क्लिक करना होगा। फिर जो है आप यहाँ पे इस सेटिंग के बटन पे क्लिक करेंगे, एक्स्ट्रा लार्ज के बटन पे क्लिक करेंगे, अपडेट पे क्लिक करेंगे। तो अब इमेज यहाँ पे देखिए ऊपर आपका जो है टेक्स्ट, नीचे इमेज हो गई। इसी तरीके से सेम आपको सेकंड के साथ, थर्ड के साथ, फोर्थ के साथ, फिफ्टी के साथ आप करोगे, आपका आर्टिकल अच्छा खासा लंबा हो जाएगा। फिर आप इसको पब्लिश कर देंगे, कंफर्म के बटन पे क्लिक कर देंगे, राइट। इसी टाइप से आर्टिकल्स बनते हैं, आर्टिकल पब्लिश होते हैं, एडसेंस से मोनेटाइज भी होते हैं और पैसा भी कमाते हैं। Hundred percent copy paste method है, आपको बस अपनी क्रिएटिविटी दिखानी है, इमेज क्रिएट करने, इमेज क्रिएट करना कैनवा के ऊपर एकदम हलवा है हलवा। इससे आसान तरीका पैसा कमाने का ऑनलाइन नहीं है, समझ रहे हो? इससे आसान तरीका ऑनलाइन पैसा कमाने का बिल्कुल है ही नहीं। अब ध्यान से सुनिए, एडसेंस का अप्रूवल चाहिए आपको, चार पाँच दिन दस दिन वेट करिए, अपनी वेबसाइट को पुराना होने दीजिए, थोड़ा कस्टमाइज करिए, उसके बाद अप्लाई करिए, मिलेगा एडसेंस का अप्रूवल। अगर एडस्टेरा का चाहिए, इजीली ले सकते हो, पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे, अभी अप्लाई कर दूँ इस वेबसाइट पे, अभी मिल जाएगा हाथों हाथ। सो मेरी मानिए एडसेंस का जो है मोनेटाइजेशन एनेबल करवाइएगा। जिस तरह हमने एग्जांपल इन सभी वेबसाइट का देखा, सभी पे Copy paste काम है, लेकिन सभी पे एडसेंस अप्रूवल मिला हुआ है, तो ऑफकोर्स आपको भी मिलेगा। बस क्या करना है, आपको ये इमेजेज क्रिएट करनी है और इन इमेजेज को अपने ब्लॉग के अंदर अपलोड करना है। इतना करते हो तो इजीली मिल जाएगा। सो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend.